बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है Ishan Kishan को लेकर, जो कि लगातार टीम से बाहर चल रहे थे। साउथ अफ्रीका के टूर पर गए हुए थे, लेकिन बीच में ही पर्सनल रीज़न के कारण उन्होंने टूर को जो है वो वहाँ से अपना नाम विड्रॉल कर लिया था और उसके बाद से अभी तक वो टीम में वापस नहीं आ पाया। जबकि BCCI ने आ, इनको और एक और खिलाड़ी है Shreyas Iyar, इन दोनों को चेतावनी दी थी कि अगर वो लोग इंटरनेशनल क्रिकेट में नहीं आ रहे हैं देन उन दोनों को रणजी ट्रॉफी का मैच खेलना है, बट दोनों अनदेखा कर रहे थे BCCI की जो चेतावनी थी, और इसके कारण दोनों को central contract से हटा दिया गया है। और ये सिर्फ इतना ही नहीं है, क्योंकि अब आगे भी इन दोनों के लिए खेलना आ, इंडिया के लिए भी बहुत मुश्किल हो जाए, क्योंकि जिस तरह से ये लोग अनदेखा कर रहे थे BCCI का जो डायरेक्शन है उसको। और इसमें अगर बात करें Shreyas Iyar की, तो ये तो एक कदम और आगे निकल गए। इन्होंने झूठ बोल के कि ये मेडिकली फिट नहीं है रणजी ट्रॉफी का मैच खेलने के लिए और ये बाहर बैठे हुए थे, बट जो नेशनल क्रिकेट एकेडमी है एनसीए, वहाँ से जो है रिपोर्ट आई है कि नहीं ये बिल्कुल ठीक थे और इन्होंने बहाना बनाया है, और इसीलिए Ishan Kishan के साथ साथ Shreyas Iyar भी टीम से मतलब central contract से बाहर हो चुके हैं। और अब जो ग्रेड ए का जो लिस्ट आया है, पहले सिर्फ तीन ही खिलाड़ी थे, विराट कोहली, रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह, लेकिन उनके साथ साथ रविंद्र जडेजा को भी जगह दे दी गई है, क्योंकि जिस तरह से इन्होंने ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दिया है टेस्ट क्रिकेट में, ओडीआई में, उसके दम पे इन्होंने ग्रेड ए में, ग्रेड ए जो है प्लस वाला जो ग्रेड है, ए प्लस वाला जो ग्रेड है, उसमें इनको जगह मिला है, जहां पे अब BCCI सालाना इन चारों खिलाड़ी को सात करोड़ रुपए की सैलरी देगी। और यहीं पर जो ग्रेड ए के जो खिलाड़ी है उसमें अब छः, ग्रेड बी में पाँच खिलाड़ी को जगह मिली है, और जबकि एक और ग्रेड है ग्रेड सी, वहाँ पे पंद्रह खिलाड़ियों को जगह मिली है। ठीक है, तो अय्यर को लेकर खास जो उनके ऊपर जो खतरा जो मंडरा रहा है वो ये है कि उनका विवाद कुछ ज़्यादा ही फंस गया है, क्योंकि उनका जो ख़राब परफॉर्मेंस था उसके बाद इंग्लैंड की जो सीरीज, इंग्लैंड के अगेंस्ट में जो अभी इंडिया का जो सीरीज चल रहा है ऑन गोइंग सीरीज, उसमें से उनको टीम से बाहर बैठा दिया गया और उन्हें रणजी ट्रॉफी का मैच खेलने के लिए भेजा गया। बट उन्होंने वहाँ पे बहाना बनाया कि वो चोटिल है, लेकिन नेशनल क्रिकेट एकेडमी वालों ने है अय्यर की झूठ की जो पोल है वो खोल दी है और उन्होंने साफ कर दिया है कि अय्यर मैच के लिए फिट है और उन्हें खेलने में किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं है। तो ये झूठ पकड़ाते ही इन्हें central contract से बाहर कर दिया गया है। तो central contract से बाहर होने के बाद अय्यर और Ishan Kishan का जो टीम इंडिया के लिए जो भविष्य है आगे, वो भी खतरे में आ गया है। क्यों? क्योंकि इन्होंने नियमों का जो है अवहेलना किया है और जो डायरेक्शन मिला हुआ था उसको भी इन लोगों ने नज़रअंदाज किया है। तो अब किसी भी कीमत पे इनको घरेलू क्रिकेट को तो किसी भी खिलाड़ी को, इन दोनों को नहीं बल्कि किसी भी खिलाड़ी को जो है घरेलू क्रिकेट को नज़रअंदाज या अनदेखा बिल्कुल नहीं करना चाहिए था, और इन लोगों ने ऐसा किया और टीम से बाहर चले गए। और फ्यूचर देखने वाली बात रहेगी कि क्या ये दोनों खिलाड़ी वापस टीम में कभी आ भी पाएंगे। सो अगर खबर आपको अच्छी लगी और वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। ठीक है, thank you.